आएक्षिन अपने हाथों से हमारे लिए चाय बना कर पड़े प्यार से चगाते थे और फिर जाते समय कहते थे तहीं खिला कर कि बेटा रामची का स्मरण करके परचा लिखना बहुत अच्छा होगा अपूजी अब इतने जल्दी क्यों चले गए अरे आपने ही तो अपनी बिट्टू के लिए सपना देखा था ना कि हम पढ़ लिखकर किसी ओफिस में बहुत इज़दार नौकरी करें फिर आपको वो सपना पूरा होते भी भी तो देखना चाहिए था लेकिन कोई बात नहीं अब हमने आपका चेहरा अम्मा के ही चेहरे में देखना शुरू कर लिए और हम यकीन के साथ कह सकते हैं कि अब अम्मा की अंखों से आप अपना सपना पूरा होते हुए देखेंगे यह बाता है हमारा आपसे अच्छा अब हम चलते हैं पायो लगो